दोस्तों, यदि आपने yantra india limited के लिए अप्रेंटिसशिप फॉर्म अप्लाई किया था तो आपके लिए काफ़ी बड़ी अपडेट है, क्योंकि अब आपका जो सिलेक्शन लिस्ट है वो जारी हो चुका है कि कौन से कैंडिडेट इसमें सेलेक्टेड हुए हैं। बहुत सारे कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट भी हुए हैं तो उनका भी लिस्ट जारी कर दिया है। सेलेक्टेड और जो रिजेक्टेड लिस्ट है उन दोनों को आप ऑनलाइन माध्यम से चेक कर सकते हैं। इसे चेक करना बेहद आसान है। इसका डायरेक्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको उपलब्ध करा दी गई है, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट सबसे पहले आप सिलेक्शन लिस्ट को देख सकते हैं, क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप जो हुई थी इनमें दो अलग अलग प्रकार के जो थे क्वालिफिकेशन रखे गए थे। पहला वैसे कैंडिडेट अप्लाई कर पाए थे जो सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास है, दूसरा वैसे भी कैंडिडेट थे जिन्होंने दसवीं के साथ आईटीआई किए थे, उन दोनों कैंडिडेट ने इसके लिए अप्लाई किए थे। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर सिलेक्शन टाइप में आपको दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहला नॉन आईटीआई, मतलब कि दसवीं पास पे अगर आपने अप्लाई किया था तो इसको चुनेंगे, अगर आईटीआई के साथ आपने अप्लाई किया था तो नीचे वाला ऑप्शन चुनना है, तो आप पहले उसको सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर फैक्ट्री नेम आपको बतानी है, जब आपने ऑनलाइन अप्लाई किया होगा किस फैक्ट्री का आपने प्रेफरेंस डाला था उसको आपको यहाँ से डालकर आपको व्यू सिलेक्शन लिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार लिस्ट आएगा और जिसको आप चेक कर सकते हैं। देखेंगे नन जो आईटीआई वाले कैंडिडेट थे उनका कटअप काफ़ी हाई गया हुआ है, आप यहाँ पर भली बात देख पाएंगे 195, 93 इस प्रकार जो है कटअप वाले कैंडिडेट इसमें शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं। और नीचे आएंगे तो आपको लास्ट आपको जो एसटी वाले कैंडिडेट है उनका उनासी आपको कटअप देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार पहले आप जाकर देखिए, अगर मान लीजिए आपने आईटीआई के लिए अप्लाई किया था आईटीआई के साथ, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आईटीआई चुनना है और आप अपना जो फैक्ट्री नेम डाले हुए थे जो आपने ऑनलाइन आवेदन करते समय उसको चयन करेंगे और किस ट्रेड से आपने अप्लाई किया था उसको भी आपको डालकर चेक करना होगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इस प्रकार पहले चेक करिए। जो कैंडिडेट इसमें शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं उन तमाम कैंडिडेट को एक मेल भेजा जा रहा है, उस मेल को आप चेक करेंगे। मेल में आपको बताया गया है कि आपका जो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी कहाँ पर होगी, साथ ही साथ उनमें डॉक्यूमेंट आपको क्या लेकर जानी है उसकी जानकारी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो उससे जाकर आप देख लीजिएगा, वो आपको मेल पर पता चल जाएगा जो आपने दिया होगा। तो इस प्रकार जाइए, अगर आपने अप्लाई किया था yantra india limited अप्रेंटिसशिप के लिए तो आपके लिए ये अच्छी खबर है कि आप लोग का जो मेरिट लिस्ट है रिलीज हो चुका है, सिलेक्शन लिस्ट है। इसके बाद आप जाकर इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए ट्रेनिंग ले सकते हैं और इसमें आपको स्टाइपेंड भी दिया जाएगा। तो आप इस ट्रेनिंग को अगर आप चाहें तो कर सकते हैं, जो आपके लिए बेहतर हो सकता है। धन्यवाद।